जी अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं फरहान यूसुफ और आप लोग जो हैं इस वक्त Chemistry क्लास ज्वाइन कर चुके हैं। आप तमाम स्टूडेंट्स को जो है मैं वेलकम करूंगा आज के जो है लेक्चर के अंदर। और जो है आज के लेक्चर का बाकायदा आगाज़ जो है हम करते हैं, वो किस तरीके से करते हैं कि मैं पहले भी आपसे गुजारिश करता रहता हूं कि आप लोग जो है दुआ किया करें, क्योंकि दुआ में बहुत पावर होती है। सो और वैसे भी आज का दिन जो था वो बाबरकत दिन, फ्राइडे का दिन और रमज़ान का जो महीना है, ठीक है। सो इसमें आप अपने लिए भी बहुत सी दुआएं किया करें और इसके साथ साथ जो है आप लोग बाकी जितने भी आपके टीचर्स हैं, आपके जितने भी जो है वो फैमिली मेम्बर्स, ठीक है, क्लास फेलोज, नीचे से निकाल के दें, ठीक है। सो इन तमाम लोगों के लिए जो है आपने दुआ ज़रूर करनी है और ख़ास करके अपने मुल्क के लिए और जो है पूरी दुनिया के लिए करनी है कि ये जो कोरोना वायरस का जो इशू इस वक्त चल रहा है वो जल्द से जल्द जो है ख़त्म हो जाए और हम हम सबको जो है इससे निजात हासिल हो। आप सबके सब क्लास ज्वाइन कर चुके हैं, आप सबको मैं वेलकम करता हूँ। बेसिक तौर पे जो है हम क्या चीज़ डिस्क्राइब कर रहे थे, क्या चीज़ हम पढ़ रहे थे, उसी से ही ऑनवर्ड हमने चलना है। लास्ट टाइम हम जो है isotopes के बारे में बात कर रहे थे। आज मैं आप लोगों को ब्रीफ करूंगा रिलेटेड टू जो हमारा क्या कहते हैं एप्लीकेशंस या यूजेस हैं, ठीक है। यूजेस किस चीज़ के भी यूजेस, एप्लीकेशन या यूजेस हमारे पास isotopes के, ठीक है, जो मैं इसको जो है डिस्क्राइब करूँगा आपके सामने, इसको मैं आप लोगों के लिए ब्रीफ करूँगा, ठीक है, आप लोगों को समझाऊंगा, ठीक हो गया। अच्छा, यूजेस की बात करते हैं, यानी एप्लीकेशंस की अगर हम बात करें तो जो पहली हमारे पास जो एप्लीकेशन है, जो हम कहते हैं पहला जो हमारे पास इसका यूज़ है, ठीक है, आ, किसका भी क्या कहते हैं isotopes का, ठीक है, तो वो फर्स्ट वन हमारे पास होगा रेडियोथेरेपी, ठीक है, रेडियोथेरेपी ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर। इसके बारे में आपको ब्रीफ करूंगा, रेडियोथेरेपी या ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर, इस बारे में आपको ब्रीफ करूंगा। रेडियोथेरेपी के हवाले से मैं आप लोगों को बताऊंगा और इस हवाले से जो है मैं आप लोगों को ब्रीफ करूंगा। ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर जिसको हम कह रहे होते हैं। अच्छा, अगर हम बात करते हैं रेडियोथेरेपी की तो इसमें जो वर्ड फर्स्ट है रेडियो, ठीक है, रेडियो की हम बात करते हैं, ये वर्ड निकला है फ्रॉम रेडियो एक्टिव एक्टिविटी से, लेट सपोज हम इसमें कर लेते हैं, ठीक है। ये जो वर्ड रेडियो है इस इस जो है टर्म का स्टार्ट जो स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, कहाँ से, रेडियो से स्टार्ट हो रहा है। सो ये जो टर्म हमारे पास रेडियो है ये निकली है फ्रॉम रेडियो एक्टिविटी, जिसका मतलब क्या होता है कि वो एटम्स, ठीक है, जो क्या करते हैं, जो हर वक्त अपने अंदर से डिफरेंट तरह की रेज की एमिशन करते हैं, इनको हम रेडियो एक्टिव कहते हैं या रेडियो एक्टिविटी इस फिनोमेना को कहते हैं, ठीक है। So what is stable and radioactive isotope, यही मैं बताने लगा था आपको सर। uh, क्या uh, आप बायो पढ़ाते हैं?
जवेरिया आपने क्या करना है बायो को? Is this important for topic for of chemistry? Exactly ईमान, मैंने बताया नहीं आप लोगों को, आपने बहुत अच्छा याद करवा दिया मुझे कि इस वक्त जो हम topic पढ़ रहे हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक है। सो आप लोग ज़रूर जो है इसको ऊपर मेंशन कर लीजिएगा। बिल्कुल ठीक है, भी क्लियरली फाइन है, तमाम चीज़ें बिल्कुल क्लियर चल रही हैं। सो आप लोग जस्ट फोकस करें क्लास के ऊपर और लेक्चर के ऊपर फोकस करें। सो मैं आपसे कह रहा था कि रेडियोथेरेपी की हमने जो है बात करनी है, डिस्कशन करनी है, ठीक है। रेडियोथेरेपी कहाँ से, ये जो रेडियो वर्ड फर्स्ट है, ठीक है, इसकी अगर हम बात करें तो ये बेसिक तौर पर रेडियो एक्टिविटी से निकला है। इसका मतलब क्या होता है, हम कहते हैं कि हमारे पास बहुत से ऐसे एटम्स मौजूद हैं, ठीक है, कि जो क्या करते हैं, जो हर वक्त अपने अंदर से डिफरेंट तरह की जो रेज हैं, ठीक है, इसकी एमिशन करते हैं। जैसे देखो, रेज का मतलब सिंपली तौर पे क्या होता है, जो सूरज की शुआएं हैं, ठीक है भाई, सूरज की जो शुआएं हैं, ठीक है, जैसे लेट सपोज हमारे पास सन रेज हैं, ठीक है, अगर हम इसकी बात करते हैं तो हम कहते हैं कि हमारे पास क्या भाई, ये सन रेज जो है, ठीक है, ये बेसिक तौर पे हमारे पास क्या है, ये सूरज की शुआएं या जिनको हम रेज का नाम देते हैं। तो इस तरीके से बहुत से ऐसे एलिमेंट्स हैं, ठीक है, कि जो अपने अंदर से डिफरेंट तरह की रेज की एमिशन करते हैं, इनको हम रेडियो एक्टिव कहते हैं और इस प्रोसेस को रेडियो एक्टिविटी कहते हैं, ठीक है जी। और वो isotopes, ठीक है, कि जो रेडियो एक्टिव होते हैं वो हम इस्तेमाल करते हैं किस तरह के लिए भी, किस चीज़ के लिए हम इनका डायरेक्टली इस्तेमाल करते हैं, ट्रीटमेंट के लिए, कैंसर की ट्रीटमेंट के लिए, ठीक है जी। मैं आपको बताऊं कैंसर बेसिक तौर पे है क्या। कैंसर का मतलब होता है, आ, हम अनकंट्रोल्ड ग्रोथ ऑफ सेल की बात कर रहे होते हैं। यानी सर मैंने इसलिए पूछा क्योंकि आपने ई कैट का सेल साइज पढ़ाया था। मैंने पढ़ाया था, चलें भाई ठीक है, सही है, वैसे मैंने पढ़ाया नहीं था, चलें कोई बात नहीं, आपने कहीं देख ली तो अच्छी बात है, ठीक है। अच्छा मैं आपको बताऊँ कि कैंसर का मतलब सिंपली तौर पे क्या होता है। कैंसर का मतलब होता है अनकंट्रोल्ड क्या कहते हैं, डेवलपमेंट ऑफ सेल, ठीक है, अनकंट्रोल्ड डेवलपमेंट ऑफ सेल, ठीक हो गया। फॉर एग्जांपल अगर लेट सपोज ये वो हिस्सा है कि जो हम कहते हैं कि जहां अनकंट्रोल्ड डेवलपमेंट ऑफ सेल है, यानी हम सिंपली कहते हैं कि जहां पर कैंसर अफेक्टेड सेल मौजूद हैं, ठीक है, तो मैं इस एरिया को क्या करूंगा, बर्न कर दूंगा, जला दूंगा थ्रू दिस टेक्निक, जिसको हम कहते हैं रेडियोथेरेपी कहते हैं, ठीक है। हम करते क्या है कि जो रेडियो एक्टिव हमारे पास isotopes होते हैं, हम उनकी रेज जो होती हैं, जो कि एनर्जेटिक रेज होती हैं, उनको फॉल करते हैं उस एरिया पे जो कैंसर अफेक्टेड होता है, और उन और उन रेज के थ्रू क्या होता है कि वो जो एरिया था वो बर्न हो जाता है, वो जो सेल जो कि जिसके अंदर ये कैंसर जो है वो मौजूद होता है, ठीक है, वो बर्न हो जाता है, वो कंप्लीटली खत्म हो जाता है, ठीक है। और हम कहते हैं कि हमारा जो कैंसर से अफेक्टेड सेल्स थे वो खत्म हो गए, रिड्यूस हो गए, यानी हम कहते हैं चले गए, ठीक हो गया। इसके लिए जो हम इस्तेमाल करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है, वो क्या करते हैं जी, हम फास्फोरस का 32 आइसोटोप यूज करते हैं। फास्फोरस का जो आइसोटोप है 32, ये रेडियो एक्टिव है, इसका हम जो है इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा स्ट्रॉन्शियम जो है इसका इस्तेमाल करते हैं। स्ट्रॉन्शियम भी एक एलिमेंट, एक आइसोटोप जिसका, ठीक है, वो हम जो है यूटिलाइज करते हैं, जो कि 90 है, ठीक है, स्ट्रॉन्शियम 90, इसका हम इस्तेमाल करते हैं फॉर रेडियोथेरेपी, ठीक है। और क्या होगा, और जो है इसके अलावा हम कोबाल्ट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, कोबाल्ट 60, ठीक है, इसका हम जो है इस्तेमाल करते हैं फॉर द ट्रीटमेंट, ठीक है, फॉर द रेडियोथेरेपी। ये हम जो है काम कर रहे होते हैं। आपको समझ आई है इस बात की जो मैंने आपसे कही, जो मैंने आपको भी डिस्क्राइब किया कि कैंसर का मतलब होता है अनकंट्रोल्ड डेवलपमेंट ऑफ सेल, ठीक है, अनकंट्रोल्ड डेवलपमेंट ऑफ सेल, इसको हम कहते हैं हमारे पास क्या है, this phenomena is called as cancer. और जब भी जो है कोई एक सेल यानी कोई एक एरिया हमारी बॉडी का जो कैंसर अफेक्टेड हो, ठीक है, हम करते क्या है कि फिर वो जो हमारे पास रेडियो एक्टिव आइसोटोप होता है उसमें से निकलने वाली जो रेज होती हैं, जो हाईली एनर्जेटिक रेज होती हैं, हम उन रेज को फॉल करते हैं उस अफेक्टेड एरिया के ऊपर, और वो रेज जो होती हैं वो क्या करती हैं, वो उस एरिया में मौजूद जो सेल्स होते हैं इनको डिस्ट्रॉय कर देती हैं, इनको किल कर देती हैं, ठीक है। और फिर हमारे पास क्या होता है कि जो हमारे पास अफेक्टेड सेल्स थे वो रिमूव हो जाते हैं, ठीक है। इस फिनोमिना को हम ये रेडियोथेरेपी का नाम दे रहे होते हैं, ये रेडियोथेरेपी कहलाता है, ये रेडियोथेरेपी जो है कहलाएगा, ठीक हो गया। सो आपने मुझसे मुझसे कुछ पूछना, आप मुझसे पूछ सकते हैं यहाँ तक। When you was waking making video of E CAT YouTube, so the title page of that video was written that nine biology. नहीं नहीं, ऐसा नहीं है भाई, uh, ऐसा हरगिज़ नहीं है, uh, नहीं बिल्कुल ऐसा नहीं है भाई। हो सकता है कि जो है ना, मतलब मैंने जो मैं आई थिंक मेरे ख्याल से आप कह रहे हैं कौन से सेशन की बात कर रहे हैं, वो हो सकता है कि जो है टेक्निकल इशू हो, हमने उसको अपडेट ना किया हो, लेकिन मैं सेल नहीं पढ़ाता, बायोलॉजी नहीं पढ़ाता मैं आपको, ठीक है भाई। अच्छा, सो इस बात से आपने मुझसे कुछ पूछना, आप मुझसे पूछेंगे सर क्या एक बार यूज़ करने के बाद जिनको कैंसर होता है फिर वो ठीक हो जाते हैं? एग्जैक्टली जरीश, अगर जो हम वो जो कंट्रोल अनकंट्रोल्ड डेवलपमेंट है सेल की, अगर हम उसे कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर दें तो वो ख़त्म हो जाता है। एग्जैक्टली आप इस पॉइंट को बुक से भी पढ़ेंगे और उसके बाद फिर जो है हम आगे चलेंगे। टेल मी अगेन, अरूज कह रही हैं। सो मैंने आपको यही कहा। अच्छा, gamma means penetrating electron rays, electronic rays, बिल्कुल यही है सर, हाँ से ही है, ठीक है। अच्छा, for the treatment of skin cancer isotopes like phosphorus 32 and strontium 90 are use, ठीक है, because they emit penetrating beta radiation, ठीक है जी। ये लिखा हुआ कि बुक में, आ, मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ, फिर मैं उसको थोड़ा एक्सप्लेन भी कर दूंगा दोबारा से, ठीक है। For cancer cobalt 60 affecting within the body is used because it is emitted, ठीक, it emits strongly penetrating gamma rays, ठीक है जी। सो हम कह रहे हैं देखो कोबाल्ट हमारे पास, फास्फोरस, स्ट्रॉन्शियम है, they are radioactive elements, ठीक है, they always emit somehow different types of radiation which are beta and gamma, ठीक है। Uh, these rays are more energetic. When we fall these type of rays on the affected cells, ठीक है, these rays will destroy, will burn all the affected cells, ठीक है। Uh, और हमारे पास क्या होता है कि कैंसर जो है वो ख़त्म हो जाता है और वो उससे अफेक्टेड सेल्स जो हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, ठीक है जी। सो ये बेसिक तौर पे रेडियोथेरेपी है। कंफ्यूजन क्लियर हो चुकी है आप लोगों की, तो फिर मैं आगे चलूँगा। सर हम uh, हर तरह के कैंसर uh, को एक बार देने के बाद ख़त्म हो जाता है। जरीश फिर से पूछ रही हैं, तो जरीश आपको बताऊंगा कि डिपेंड करता है डोजेज के ऊपर, जो हम डोजेज इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, कि कितना हम एक्सपोजर करेंगे, आ, किस हवाले से जो है एक्सपोजर करेंगे, यानी जो हमारी जो अपने रेज हैं उनका एक्सपोजर करेंगे इफेक्टेड सेल्स के ऊपर। Sir what is the meaning of penetrating? Penetrating का मतलब होता है पास करना, सही है ना, मौजूद है बुक के अंदर, ठीक है। पेनिट्रेटिंग का मतलब होता है पास करना, जैसे कि लाइट जो है वो पास कर जाती है थ्रू प्लास्टिक और ग्लास, ठीक है, सो इसको पेनिट्रेट करना कहते हैं। Difference between gamma and beta, so basic तौर पे ये दो डिफरेंट टाइप्स ऑफ रेज हैं, गैमा और बीटा दो डिफरेंट टाइप्स ऑफ रेज हैं, सिर्फ ये है। व्हाट इज मीन बाय, अच्छा चलिए भाई, सो क्लियर है आप लोगों को। मैं सेकंड पॉइंट पे मूव करूंगा जो कि हमारे पास है tracer of diagnosis and medicine, इसकी हम बात करेंगे, इसको हम डिस्क्राइब करेंगे। सेकंड हमारे पास एप्लीकेशन है या यूज है किस चीज़ का, आइसोटोप का, जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूँ। अच्छा, ये हमारा लास्ट टॉपिक है जिसके बाद हमारा चैप्टर नंबर टू भी कंप्लीट हो जाएगा। सो बहुत अच्छी बात है, हम जल्दी जल्दी चल रहे हैं और अच्छे स्पेस पर जो है हम चल रहे हैं पेज पर। Tracer for diagnosis and medicine, ये हम पढ़ेंगे मेडिसिन, ठीक है। ये हमारा ये इस वक्त पॉइंट है जिसको भी मैंने डिस्क्राइब करना है। अच्छा, ये हमारा मेन पॉइंट है जिसको मैं इस वक्त डिस्क्राइब करने लगा हूँ। सर सर लास्ट लाइन का मतलब बता दें, मैं माहीन आप मुझे ना बता दें कि कौन सी लास्ट लाइन आप कह रही हैं। पेज नंबर इस वक्त जो हमारे पास है वो बेसिक तौर पे फोर्टी है जिसको मैं इस पर डिस्क्राइब कर रहा हूँ और यही मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये बाकी क्या क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन मेंशन कर दें सर, पेज नंबर बता दें। मैंने थ्री डेज से क्लास नहीं ली तो हम इस वक्त फोर्टी पेज पर हैं। अच्छा ठीक है भाई। सो नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट है, मैं इसको ज़रा चाहूँगा कि एक दफ़ा जो है बुक से आपको रीड आउट कर दूँ, उसके बाद मैं इसको एक्सप्लेन भी कर दूंगा और आपको जो है बता भी दूंगा, ठीक है। uh, इस वक्त जो हमारे पास पॉइंट है इसमें लिखा हुआ है the radioactive isotopes are used as a tracers in medicine to diagnose the presence of tumour, ठीक है, in human body. Isotopes of iodine 131 are used for diagnosis of goitre in thyroid gland. Similarly technetium, ठीक है, is used to monitor the क्या लिखा हुआ है, बोन ग्रोथ, ठीक है जी। ये हमारे पास बेसिक तौर पे पॉइंट है। uh, मैं चाहूँगा कि इस पॉइंट को एलेबोरेट करूँ। फर्स्ट मैं लिख लेता हूँ, फिर मैं आपको जो है डिस्क्राइब करूँगा। ट्यूमर, ठीक है, ट्यूमर को लोकेट, लोकेट का मतलब होता है कि आइडेंटिफाई कहाँ, किस पोजीशन पर ट्यूमर मौजूद है, ठीक है जी। इसको लोकेट करने के लिए हम क्या करते हैं, हम जो है आइसोटोप का जो है बेसिक तौर पे इस्तेमाल कर रहे होते हैं, ठीक है। इस्तेमाल जो है हम कर रहे होते हैं किस चीज़ का भी, आइसोटोप का, ठीक हो गया। और हम 131 आयोडीन का इस्तेमाल करते हैं किस चीज़ के लिए भी, डायग्नोज करने के लिए किस चीज़ को, ग्वाइटर को, ठीक है, इन थायराइड ग्लैंड। हम we use थायराइड ग्लैंड, ठीक है, हम थायराइड ग्लैंड के अंदर जो है इस चीज़ को यानी इसको जो है लोकेट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है जी। थायराइड ग्लैंड जो है इसके अंदर हम इसका इस्तेमाल करते हैं, यानी कि इस, इसके अंदर जो हमारे पास वाटर है इसका इस्तेमाल करते हैं। थायराइड ग्लैंड क्या होती है वैसे तौर पे ये है, ठीक है। आपने देखा होगा बहुत से जो है क्या कहते हैं हम देखते हैं कि हमारे पास मतलब बहुत से ऐसे लोग हैं कि जिनको ये बीमारी होती है, ग्वाइटर की बीमारी होती है, जिनके जो है ये, ये जो हिस्सा है, ठीक है, ये बहुत फूला सा होता है, आपने देखा होगा, ठीक है, ये बहुत फूला सा होता है, ठीक है। ये थायराइड ग्लैंड के अंदर जो है हम कहते हैं ग्वाइटर का एक इशू होता है, ठीक है। 131 जो आयोडीन है इसका इस्तेमाल करते हैं जस्ट टू डायग्नोज, ठीक है, हम देखने के लिए कि ऐसा है या नहीं, ठीक हो गया। आ, बाकी ट्यूमर का सिर्फ ब्रेन में होता है, नहीं नहीं एग्जैक्टली ट्यूमर सिर्फ ब्रेन में नहीं होता, इवन के बाकी जो है बॉडी के पार्ट्स में भी हो सकता है। आ, मैं सिंपल ट्यूमर का मतलब ये बता सकता हूँ आपको कि जैसे लेट सपोज बाज़ औक़ात ऐसा होता है, देखो हम जानते हैं कि हमारे जो है बॉडी के अंदर डिफरेंट आर्टरीज और वेन्स हैं, ठीक है, जो कि जो पंप क्या कहते हैं ब्लड है, ठीक है, इसको सर्कुलेट करते हैं थ्रू आउट द बॉडी, ठीक है जी, थ्रू आउट द बॉडी जो है ब्लड को क्या करते हैं सर्कुलेट करते हैं, ठीक हो गया। अब बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि इन आर्टरीज या वेन्स के अंदर क्या होता है कि ब्लॉकेज, क्लॉटिंग जो है वो हो जाती है, ब्लॉकेज हो जाती है, सो उसे हम ट्यूमर का नाम दे रहे होते हैं, ठीक है, ब्लॉकेज हो जाती है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं ट्यूमर का नाम दे रहे होते हैं। तो ये बेसिक तौर पर हमारे पास क्या है, ट्यूमर है। और ट्रेसर का मतलब क्या होता है, आइडेंट क्या कहते हैं, आइडेंटिफाई करना, यानी ट्रेसर का मतलब होता है ढूंढना, ट्रेसर का मतलब होता है ढूंढना, ठीक है, जिसके थ्रू हम ढूंढेंगे कि किस बॉडी पार्ट के अंदर कोई ट्यूमर है या नहीं है। एग्जैक्टली, और जो है हम कहते हैं कि किसी बॉडी में नॉर्मल ग्रोथ भी, दूसरा ये कि हमारे पास जो है किसी वेन या आर्टरी के अंदर कोई ब्लॉकेज का, क्लॉटिंग का डेवलप होना। यहाँ तक आप लोगों को समझ आई है? कोई कंफ्यूजन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Sir can we write radioactive iodine 131 used as a tracer of diagnosis of thyroid gland? बिल्कुल एग्जैक्टली सही था, आप ज़ैनब आप राइट कर सकते हैं इस तरीके से, ये बिल्कुल परफेक्ट है, आप इसे बिल्कुल इस तरीके से एज इट इज़ राइट कर सकते हैं। सो यहाँ तक आपने मुझसे कुछ पूछना, आप मुझसे पूछ सकते हैं जी। आपने मुझसे कुछ पूछना, आप मुझसे पूछ सकते हैं। सर मेरे नेम निदा है, अच्छा भाई, अच्छा आपका नाम निदा है। सो आपने एन रहमान मेंशन किया हुआ है, मुझे कंप्लीटली नहीं समझ आ रहा कि आपने क्या लिखा हुआ था जी। कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। यहाँ तक क्लियर है आप लोगों को? अच्छा, मैं आपको बताऊं कि मैंने आप लोगों के लिए एक बड़ी मज़े की जो है पोइट्री भी आप लोगों के लिए आज पोस्ट की थी, तो आप लोग मेरी प्रोफाइल पर जाकर वो पोइट्री जो है वो भी देख सकते हैं और उस पोइट्री से महसूस हो सकते हैं बेसिक तौर पे, और उस उससे जो है क्या कर सकते हैं भी, उससे कुछ लेसन गेट कर सकते हैं, उससे कुछ मोटिवेशन गेट कर सकते हैं। टाइटेनियम क्या है बेसिक तौर पे? टेक्टेनियम, टेक्टेनियम भी एक एलिमेंट है जिसका आइसोटोप उसने मेंशन किया हुआ है, इसका हम इस्तेमाल करते हैं। Sir what is goitre, please explain. मैंने आपको बताया गानिया, ये जो हमारा हिस्सा है, ठीक है, एग्जैक्टली ये जो हमारी नेक के थोड़ा सा ऊपर है, इसको हम कहते हैं ये, ये हमारा थायराइड ग्लैंड है, ये इस तौर पे थायराइड ग्लैंड है, ठीक हो गया। और हम कहते हैं कि ये जो थायराइड ग्लैंड है ना, इसमें क्या होता है कि बाज़ औक़ात जो है ये बहुत फूल सा जाता है, ठीक है, जिसको जिसको हम यानी फूला सा होता है, लोगों का आपने देखा होगा बाज़ औक़ात जो है यहाँ पर कुछ इस तरह से हुआ होता है, ठीक है, सो वो बेसिक तौर पर ग्वाइटर होता है, ठीक है, वो क्या होता है ग्वाइटर जिसको हम कहते हैं कि बीमारी है, ठीक है, थायराइड ग्लैंड की, आ, बिल्कुल ठीक है। सो प्लीज़ रिपीट कर दें ज़रीश, मैंने आपको बताया इस सेकंड पॉइंट के अंदर कि हम uh, जो है in different types of isotopes का इस्तेमाल करते हैं just to detect the, just to diagnose the, ठीक है, just to trace the presence of any tumour inside the body, ठीक है। और मैंने आपको एग्जांपल दी कि हम 131 आयोडीन 131 का इस्तेमाल करते हैं किस चीज़ के लिए भी, ग्वाइटर को जो है डिटेक्ट करने के लिए, और इवन के जो है हम अपने टेक्नीशियम का इस्तेमाल करते हैं जो है बोन ग्रोथ को जो है आइडेंटिफाई करने के लिए और उसको देखने के लिए। निदा, आपने अगर इवेंट में हिस्सा लेना है तो आप मुझे डायरेक्टली तौर पे मैसेज करेंगे, आप अपना जो टैलेंट है आपका वो मुझसे शेयर करेंगे ताकि जो है वो मुझ तक पहुंच जाए और मैं उसको सेव कर सकूं। मैं आपसे अब इजाज़त चाहूँगा, आज जो है चूँकि हमारा एक इवेंट है कैरियर काउंसलिंग के हवाले से, ठीक है, सो उस इवेंट को भी हमने जो है आज लेके चलना है, ठीक है जी। सो इंशाल्लाह जो है अब आपसे कल मुलाकात होगी सेम टाइम के ऊपर। अपना ख्याल रखना है आपने बहुत सारा, ठीक है, दुआ में आप याद रखेंगे और लेक्चर को रेट भी करेंगे, उस हवाले से फीडबैक भी ज़रूर राइट करेंगे क्योंकि फीडबैक हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कल इंशाल्लाह हम जो है इस चैप्टर को ख़त्म करेंगे और उसके बाद हम चैप्टर नंबर थ्री का जो है आगाज़ करेंगे। और जो है अपना अपना बहुत सारा अपने ख्याल रखना है और दुआ में आपने ज़रूर याद रखना है, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।